हाय गाइस वेलकम बैक कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक। काम चल रहा था तो मैंने सोचा चलो वीडियो बना लेती हूँ। यार टाइम एक तो मिलता नहीं, अब मिला है तो क्यों छोड़े। कितना ऑयल लगाया मैंने, चुप्पू चुप्पू बैठी हूँ मैं। बट आप लोग को उससे फ़र्क नहीं पड़ता I know that तो ज़रूरी कुछ दो तीन बातें थी वो मुझे शेयर करनी थी आप लोगों के साथ। कॉन्स्टेंटली कुछ मैसेजेस आ रहे हैं मुझे कि आप क्या करते हो क्लेस का, इतने सारे क्लेस का, क्या करते हो, क्या करते हो, क्या करते हो? <laughs> तो मैंने सोचा चलो इसका जवाब दे ही दूँ। ऑनेस्टली एकदम ऑनेस्टली अगर मैं बताऊँगी ना विदाउट एनी झूठ तो ये है कि मैं पहले बहुत क्लेस मंगाती थी, अब मैंने बहुत कम कर दिए हैं। एंड सेकेंडली uh, पहले मैं बहुत खाती भी थी ऑनेस्टली तो uh, लेकिन मैंने बहुत कम कर दिया है। लेकिन एंड uh, सबसे ज़रूरी बात जो मेरा मैं तभी भी क्रंच ही करती थी मैं सॉलो कभी नहीं किया मैंने ज़्यादा ऑन ऑनेस्टली ज़्यादा हो जाएगा <laughs> सच्ची में। तो मैंने बहुत कम क्लेज सॉलो किए हैं। एंड दूसरी ज़रूरी बात मैं अभी भी क्लेज ऑर्डर करती हूँ। थोड़ा कम तो हो गया है लेकिन मैं क्रंच बहुत कम करती हूँ। सच में मैं बहुत कम करती हूँ। सारे स्टोर है मेरे पास, सारे क्लेज है मेरे पास रखे हुए। मैं एक्टिविटीज़ करती हूँ, बहुत सारी चीज़ें करती हूँ। बीच में मैंने एक सेकंड चैनल भी खोला था। उस चैनल के बारे में मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, वो भी मैं बताऊँगी। तो वीडियो को पूरा देखिए, बीच में से मत कट कर दीजिए और फॉरवर्ड में मत देखना। फिर आप लोग बाद में पूछते हो, अरे इसका क्या, उसका क्या? तो आप वीडियो पूरी नहीं देखते, इसके लिए ऐसा होता है। चलो कोई नहीं, ये वीडियो पूरी देख लेना। फ़ोन तो मैं कहीं रख दूँगी, मेरा हाथ बहुत दर्द करता है, <laughs> फ़ोन पकड़ पकड़ के रुको। मैं आ गई हूँ मेरे दूसरे रूम में और ये स्वाति को देखना था, स्वाति राठौड़ करके है। उसने एक कमेंट की थी कि आपने वो दूसरा वाला रूम दिखाया नहीं तो ये दिखा दूँ मैं। तो ये इस तरीके का है, ये हमने बनवाया है। शेल्फ है और मिरर है ऑल तो ये साइड भी सारे वार्डरोब्स ही है। तो देख लो, क्योंकि दो तीन बार उसने कमेंट कर दी थी और मैंने रिप्लाई ही नहीं किया था। तो ये मैंने फाइनली मेरे हाथ तो बहुत दर्द करते हैं। तो क्लेज का ऐसा है, सबसे पहली बात तो मैं क्लेज बहुत क्रंच करती थी ऑनेस्टली बहुत क्रंच करती थी सोलो नहीं किया लेकिन क्रंच मैंने बहुत किया है। तो बाद में मुझे रियलाइज़ सच में हुआ था, खुद ही रियलाइज़ हुआ कि नहीं करना चाहिए यार इतना। सेल्फ कंट्रोल भी कोई चीज़ होती है सेल्फ you know एक विल पावर जो होती है वो खुद की खुद को ही इम्प्रूव करनी होती है, किसी के कहने से कोई होता नहीं है, कुछ चीज़ें नहीं बदलती। तो मैंने खुद के विल पावर को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया है एंड हंड्रेड में से एटी परसेंट मैंने कम कर दिया है, ट्वेंटी परसेंट पे हूँ मैं अभी क्रंच करती हूँ। जब भी मुझे क्रेविंग होती है, क्रेविंग तो ये मिथ लगता है मुझे, ये अंधश्रद्धा। <laughs> क्रेविंग मतलब तलब है, पता है आपको? जैसे कुछ लोग को चाय पीने की तलब होती है कि चार बज गए यार, चाय नहीं पिए, चाय पीनी चाहिए, मुझे तलब हो रही है, मुझे ये हो रहा है, मुझे वो हो रहा है। और ऐसे बताओ यार, वो तलब नहीं होती है, वो चार बज गए जब आपको पता चलता है ना, अरे यार चार बज गए मैंने चाय नहीं पी। मैंने चाय नहीं पी क्योंकि चार बज गए। फ़र्क समझ रहे हो? तो ये होता है क्रेविंग। तो इस तलब को मैंने थोड़ा सा कम करने की कोशिश की है खुद के will power से, किसी के बताने से, समझाने से कुछ नहीं होता। तो ये है। और जो सारे जितने सारे क्लेस आते हैं, मैं सच्ची में बताऊँ, मेरे पास बहुत सारे क्लेस है, बहुत सारे, पूरा स्टॉक तो मैंने दिखाया भी नहीं आपको, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मैं इतना नहीं खाती हूँ और ना ही इतना क्रंच करती हूँ। nakumatt तो मेरे पास कितना भर भर के पड़ा है, मैं तो nakumatt क्रंच भी नहीं करती, I don't like much. Non roasted या सेमी रोस्टेड में कभी कभी क्रंच कर लेती हूँ, लेकिन रोस्टेड तो मैं सच में नहीं खाती। काली मिट्टी, रेड मिट्टी, पंजाब ना, पंजाब का नाको, पंजाब की मिट्टी, ये बहुत सारी चीज़ें जो है तो ये तो मैं खाती भी नहीं, क्रंच भी नहीं करती, वैसी की वैसी पड़ी होती है। बहुत मेरी जो फ्रेंड्स है कुछ उसमें से वो लेके चली जाती है, उनको वो चाहिए होता है। एक दो जनों का क्रंच चैनल भी मैंने बताया है, लेकिन हम एक दूसरे का प्रमोट नहीं करेंगे चैनल, इसलिए हमने पहले स्टार्टिंग से ही सोचा था, इफ़ेक्ट हो जाता है बाद में, तो इसलिए कोई किसी के चैनल को प्रमोट नहीं करता। वो अपना चैनल चला रही है, मैं अपना, उसके पंद्रह फिफ्टीन के हो गए हैं अभी, एंड it's really nice. वो ASMR चैनल चलाती है, वो क्रंच चैनल नहीं चलाती। उसने स्टार्टिंग में क्रंच चैनल स्टार्ट किया था, उसने फिर बंद कर दिया। मैंने उसे बोला था मत करो क्रंच, मत करो, सच में मत करो, क्ले के साथ कुछ और करो, लेकिन क्रंच मत करो, ये बंद कर दो। तो उसने बंद कर दिया and ASMR channel start किया and it's really grows good. तो मुझे बहुत सारे लोगों ने बोला था आप ASMR चैनल स्टार्ट करो, उसके लिए टाइम लगता है। जैसे आपको कुछ मटकी बनानी है, रोटी बनानी है, कप बनाना है, सॉसर बनाना है, तो उसके लिए टाइम चाहिए आपके पास। और मेरा प्रॉब्लम ये है कि मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम सच में नहीं मिलता चैनल के लिए, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ फिर भी अपलोड करते रहती हूँ कुछ ना कुछ। दूसरे चैनल का ये है, तो I hope आपको अब ये आंसर मिल गया होगा कि आप क्लेस का क्या करती है। मैं क्रंच करती हूँ लेकिन बहुत कम करती हूँ, मैं सॉलो नहीं करती, मैं सच में सॉलो नहीं करती, एंड ये मेरे लिए अच्छा है। I know आपको भी पता है कि सॉलो करने से क्या होता है, प्रॉब्लम हो जाती है, तो मत करो, आप भी मत करो। क्रंच करते हो तो दैट इज़ ओके यार, अब वो भी अपने खुद के रिस्क पे, अपने दांतों की स्ट्रेंथ देख के आप करो, किसी के कहने पे तो कुछ होता नहीं है। I hope आपको अब सवाल के जवाब मिल गए होंगे। तो ये पूछना मुझे बंद कर दो प्लीज़, इतना क्लेस का क्या करती हूँ। एंड दूसरी बहुत ज़रूरी बात है, जो मेरा सेकंड चैनल था हैप्पी क्लेस करके, वो मैंने अब मेरी दोस्त को दे दिया है, उसी को जो ऑलरेडी ऐसा चैनल चलाते हैं, मैंने उसको दे दिया, क्योंकि वो ऐसे ही पड़ा है। एंड उसके बारे में बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि यार मोनेटाइजेशन का कैसे क्या। तो पहले तो मोनेटाइजेशन का ऐसे था कि चार हज़ार घंटे का watch time and one thousand subscribers you must आपको चाहिए कंप्लीट करके फिर आप मोनेटाइज कर सकते हो चैनल को।
अब उन्होंने नया अपडेट आया है कि आप तीन हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट कर सकते हो, तीन सौ subscribers imagine three hundred subscribers only तो आ, जो कोई चैनल स्टार्ट करना चाहता है प्लीज़ do it आप कर लो आपका जल्दी हो जाएगा जल्दी मोनेटाइज हो जाएगा। कोई हेल्प चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट करना। I will help you out guys जब भी कुछ भी कमेंट हो मैं उसको रिप्लाई ज़रूर दूँगी। एंड हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आपका पुराना चैनल है और एक साल में आप ये क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं कर पाए हो तो डोंट वरी आप वो चैनल भी कंटिन्यू कर सकते हो। जब भी आपका क्राइटेरिया कंप्लीट होता है मतलब एक साल से पहले का वो लोग काउंट करते हैं। एग्जाम्पल मैं बताती हूँ। 2021 में एक चैनल स्टार्ट हुआ और 2021 में वो क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं हो सका, ठीक है? तो मैं 2022 में क्यों करूँ? कैसे करूँ? वो तो कभी मोनेटाइज नहीं होगा। रॉन्ग वो होता है। वो लोग जब, जिस दिन आपके 300 सब्सक्राइबर्स अब होंगे, अभी के, और 3000 घंटे का वॉच टाइम होगा तो उससे एक साल पीछे का काउंट करते हैं। अगर वो क्राइटेरिया आपने एक साल में कंप्लीट कर दिया है ना तो आपका चैनल बिंगो मोनेटाइज हो जाता है। दैट इज़ वेरी ट्रू आप अगर चाहें तो बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, बहुत सारे टेक्निकल चैनल्स हैं, आप उनसे हेल्प ले सकते हो, उनकी वीडियोस देख सकते हो, उनको कमेंट कर सकते हो, वो रिप्लाई करते हैं। मैंने काफ़ी सारे अपने चैनल की चीज़ें उन्हीं से सीखी है। मैं बहुत छोटी छोटी चीज़ें उनसे पूछ लेती थी कभी कभी तो जैसे कि दुबे जी का है चैनल है, बहुत बड़े यूट्यूबर, आपको तो पता ही होगा। उन्होंने काफ़ी बार रिप्लाई दिया है। दूसरे एक गुरु करके, गुरु टेक्निकल टेक चैनल ऐसा कुछ है, मैं चाहिए तो आपको लिंक भी दे दूँगी तो वो भी बहुत अच्छे से समझाते हैं। उनके वीडियोस आप रेफ़र करें और ज़रूर अपना नया चैनल स्टार्ट करें। दो पॉइंट तो कंप्लीट हो गए। तीसरा पॉइंट <laughs> सब लोग बोल रहे हैं आप बहुत कम वीडियोस डालते हो दैट इज़ वेरी ट्रू मैं खुद एक्सेप्ट करती हूँ कि मैं बहुत कम वीडियोस डालती हूँ। मुझे ज़्यादा वीडियोस डालने की बहुत ज़रूरत है, तब जाके मेरा चैनल ग्रो होगा। एवरी डे इनफैक्ट अगर ज़्यादा मैं वीडियोस डालूँगी तो मेरा चैनल अच्छे से ग्रो करेगा। ज़्यादा शॉर्ट्स ज़्यादा लाइव करूँगी। मैं लाइव तो करती ही नहीं। लाइव के लिए क्या होता है, मैं कभी घर पे होती हूँ, कभी नहीं होती हूँ, कहाँ होती हूँ मुझे ही नहीं पता होता। तो मैं लेकिन कोशिश ज़रूर करूँगी लाइव आने की। तो इस टाइम मतलब आज मंडे है तो मैं कल से ट्राई करने वाली हूँ एवरी डे आने के लिए। एवरी डे तो होगा नहीं, मुझे भी पता है, मैं बोल देती हूँ, लेकिन मैं कोशिश पूरी करूँगी यार, सच में, कि लाइव आने के लिए, ताकि कुछ तो आप लोगों से इंटरेक्शन हो। बहुत टाइम पहले मैं आई थी। Third point and fourth most important point कुछ लोग अभी भी नए जो होते हैं विजिटर्स नॉट सब्सक्राइबर्स जो रैंडमली स्क्रॉल करते हैं और वीडियो देख लेते हैं। तो पुरानी जो वीडियोस थी जहाँ पे मैंने मिमिक्री करी है, एक किसी को कुछ कुछ बोला है तो उस चैनल उस वीडियो पे अगर आप कमेंट कर रहे हो तो उसके बाद मैंने कोई वीडियोज़ ही नहीं डाली है, मैंने वो टॉपिक उधर ही ख़त्म कर दिया था। आप लोग को शायद पता नहीं, आप नए हैं तो वो देख लीजिए। अब तो नॉट इंटरेस्टेड मुझे नहीं उसमें पढ़ना है, इसलिए मैंने वो बंद कर दिया। एंड टाइम अगर मेरे पास होता, एक ने कमेंट किया था कि दम नहीं था इसलिए बंद कर दिया and all are you serious तब तो अभी तक किसी ने देखा भी नहीं। अगर मैं टिक टिक जाने का बात नहीं है, टिकी तो मैं अभी भी हूँ। लेकिन अगर मुझे, मेरे पास सच में इतना टाइम होता रोज़ लाइव आने का और रोज़ बकबक करने का और ये बहुत सारी चीज़ें, टिक भी नहीं पाते लोग मेरे सामने। यूट्यूब से तो कब का नाम निशान चल रहा था ऑनेस्टली सच में, अगर मैं ज़िद पे ले लेती तो लेकिन मैंने लिया नहीं है, क्योंकि गिल्ट और अच्छा इंसान बहुत फाइन लाइन होती है। I am very pretty good इंसान एंड uh, फिर मुझे जो गिल्ट आएगा या आता है या फिर जो मैंने किया उसके बारे में भी कभी कभी आ जाता है, यार मैंने क्यों किया? कैसे लोगों के <laughs> नाद में लगी थी मैं। I mean look at me look at them have some छोड़ो यार, इसलिए मैं इन सब चीज़ों में नहीं पड़ती क्योंकि उन लोग का लेवल बहुत ज़्यादा डाउन है, बहुत ही ज़्यादा। मैंने कभी सिंपैथी कार्ड या ऐसी सब चीज़ें नहीं की अपने चैनल पे, आप लोग देख सकते हो, और मुझे करनी भी नहीं है, सच में करनी नहीं है। इसकी, इस इस वजह से अगर आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं, आपके व्यूज़ बढ़ रहे हैं तो यू आर फेक. यूट्यूब पे वैसे काफ़ी सारी फेक चीज़ें चलती रहती है, क्योंकि सारे यूट्यूबर्स ऑनेस्ट नहीं होते, कुछ फेक ही होते हैं, और बहुतों को तो बहुतों का मेरे से पाला पड़ा है और मेरा भी उनसे, तो मैं थोड़े दूर ही रहती हूँ और वही सही होगा। मुझे अपना चैनल ग्रो करना है। और हाँ, इनकम सोर्स का आप पूछ रहे थे तो हमेशा मल्टीपल इनकम सोर्स रखिए। कुछ यूट्यूबर्स तो भाई अपने इशारों पे आप लोग को घुमाते हैं, वो लोग खुद खुद पैसे कमाते हैं, आपसे कुछ काम करवाते हैं, तो मत करो यार, क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, अपना इंटरनेट वेस्ट कर रहे हो, अच्छी जगह पे लगाओ। कुछ लोग तो सच नहीं, सच में इतने जल्दी मैनिपुलेट कैसे हो जाते हैं। बाद में तो रियलाइज़ होना चाहिए कि यार सामने वाला जो बोल रहा है वो गलत है, वो अपने फ़ायदे के लिए बोल रहा है, उसको किसी से कुछ निकलवाना है या रिवेंज लेना है या उसको किसी को कुछ दिखाना है, उसका कुछ मतलब है, इसलिए वो अपने से कुछ काम करा रहा है। आप बिना मतलब चल पड़ते हो, कर लेते हो काम, सही है यार, मतलब आप बहुत वेले हो और आपके पास बहुत टाइम पड़ा है। <laughs> मैं तो यही कहूँगी, विजिटर्स हो, यूट्यूब पे जाओ, चैनल्स देखो, सब्सक्राइब करो, दैट्स इट. कुछ अगर आपको करने के लिए बोल रहे हैं वो भी फोर्सफुली और कंटिन्यूसली, तो समझ जाओ यार सामने वाले का फ़ायदा है, आपका उसमें कोई फ़ायदा नहीं और आप बिना मतलब बुरे बन रहे हो। ये थोड़ा सोचो, यंग जनरेशन हो यार, क्या कर रहे हो, क्यों अननेसेसरीली कुछ फालतू यूट्यूबर्स के पीछे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। कुछ लोग तो सच में यूट्यूब पे फालतू है। मुझे ये समझ में नहीं आता कि यूट्यूब वाले उनको टाटा बाय बाय क्यों नहीं करते। <laughs> बट क्या है ना, वो लोग बहुत स्मार्ट होते हैं, थोड़ा सा नॉलेज लेने के बाद उनको लगता है कि वो गुरु हो गए। गुरु हो गए तो फिर लोगों को अच्छी बातें बताओ, चैनल कैसे चलाते हो सिखाओ, उनको भी कमाने का ज़रिया बताओ। ये नहीं करेंगे, खुद का फ़ायदा करके आगे निकलेंगे। तो आंखें खोलो जनता, <laughs> ग्राहक, आँखें खोलो और अपना फ़ायदा देखो हमेशा, ऐसे ऐसे लोगों के नाद में मत पड़ो, ठीक है? आप लोग को अगर नया चैनल स्टार्ट करना है तो ज़रूर मुझे पिन करना, मैं I will help you out anything, कुछ भी हो चैनल के रिलेटेड, कैसे क्या क्यों कब कैसे जो भी है। मैं मानती हूँ मेरा चैनल बहुत नहीं ग्रो हुआ है, लेकिन बेसिक चीज़ें मुझे ज़रूर पता है, क्योंकि बहुत वीडियोस देखने के बाद वो समझ आई है, आपका वो टाइम बच जाएगा और कुछ भी नहीं। चलो गाइस, कुछ हो तो ज़रूर मुझे कमेंट करना एंड स्टे ट्यून। <laughs> वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है? रिनोवेशन का काम चल रहा है, दिखा दूँ मैं, ये जाते जाते देखो अभी कलर वलर के लिए सब बंदा पड़ा है, ये वार्डरोब्स ये लग गए अभी, तो ये सब काम चलते ही रहता है <laughs> मेरा हमेशा से। और एक दिखा दूँ, ये देखो रिनोवेशन का सब पैक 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 है सब। कचरा बहुत पड़ता है फिर, और जो काम करने आते हैं मौसी उनका प्रॉब्लम हो जाता है। ये देखो यहाँ पे भी चल रहा है, पुराने बेडशीट वेडशीट डाले क्योंकि ये काम चल रहा है ऊपर का, ठीक है? चलो गाइस, ध्यान रखना अपना, ज़रूर दोबारा से जल्दी मिलेंगे। किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए ज़रूर मुझे बता देना। टेक केयर, ध्यान रखना एंड जो मैंने बातें कही है उन पे गौर ज़रूर करना। <laughs>